नमस्कार, मैं हूं सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan अखबार का यूट्यूब चैनल। शहर की सफाई व्यवस्था और वार्डों में फैली गंदगी और सफाई पर भड़के वार्ड पार्षदों, जमादारों की भूमिका पर उठाए गए सवाल जिले में गर्म हवाओं का प्रकोप बढ़ रहा है। इसका असर नगर निगम क्षेत्र में भी है, लेकिन सफाई व्यवस्था को देख यहाँ के पार्षदों में काफी नाराजगी है। अपने वार्डों में सफाई कराने को लेकर प्रतिदिन पार्षदों को वार्ड जमादार और सफाई एजेंसी के प्रभारी से बगझक करना पड़ता है। कई वार्ड पार्षद थक हार कर सफाई के लिए नगर आयुक्त को पत्र भी लिख चुके हैं, लेकिन सफाई एजेंसी के कार्यों में कोई फर्क नहीं दिख रहा है। सबसे तंग आकर मेयर काजल कुमारी ने नगर आयुक्त यतेंद्र कुमार पाल को तत्काल टेंडर निकालने को पत्र लिखा है, लेकिन एक माह तक अभी इस एजेंसी के भरोसे निगम की संपूर्ण सफाई है। पिछले पांच माह में निगम में एक भी कार्य विकास के नहीं हुए हैं और पूरा मामला केवल सफाई पर अटका हुआ है। उसके बावजूद भी सफाई व्यवस्था चरमरा गई है। बस कुछ दिनों में मानसून भी आने वाला है, पर नालों की उड़ाही नहीं शुरू हुई। इन सब के बीच शहरवासियों को जल जमाव की चिंता भी सताने लगी है। इससे लोगों में काफी नाराजगी है। यदि समय रहते सफाई व्यवस्था पटरी पर नहीं लौटी तो शहरवासियों के लिए परेशानी बन सकता है। लगातार मेयर और नगर आयुक्त के आपसी टकराव के कारण शहर के विकास में ग्रहण लगा हुआ है। पूरा शहर कचरा के अंबार से भरा पड़ा हुआ है। कहीं नाले से बदबू तो कचरे से दुर्गंध आ रही है। ऐसा लग रहा है कि गंदगी से कई बीमारियां हो सकती है। ऐसे में शहर के लोग कह रहे हैं कि सफाई के नाम पर केवल नगर निगम के द्वारा कोरम पूरा किया जा रहा है। शहर की स्थिति बहुत ही चरमराई हुई, ना ही पीने के लिए लोगों को शुद्ध पानी मिल पा रहा है और ना समय पर कचरा उठाया जा रहा है। प्रत्येक दो वार्डों पर सफाई एजेंसी ने एक वार्ड जमादार की नियुक्ति की है, जिनका केवल एक ही कार्य है, वार्डों में बेहतर सफाई सुनिश्चित करना। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। कई बार जमादार तो अपने वार्डों में घूमते भी नहीं है। वहीं कुछ ऐसे भी हैं जो पार्षदों के शिकायत पर झूठ बोलते हैं और केवल फोटो खींचकर फर्जी रिपोर्ट करते हैं। ऐसा एक वार्ड के पार्षद ने आरोप लगाया है। उन्होंने बताया कि वार्ड जमादार को जब सफाई के लिए फोन किया जाता है तो बोलते हैं कि वहां सफाई हो चुकी है। शहर की साफ सफाई बेहतर नहीं होने से जनता में काफी आक्रोश है। इधर लगातार सफाई और नाला उड़ाई को लेकर मेयर और वार्ड पार्षदों के द्वारा और नगर आयुक्त के द्वारा बैठक भी की जा रही है। अब देखना यह होगा कि क्या नगर निगम के अधिकारियों और प्रतिनिधियों की बैठक से शहर बदलता है या नहीं। बाकी तमाम आप ऐसे ही खबर देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। मैं Media Darshan से सोनू, धन्यवाद।